इन साथियों, mppsc assistant Registrar के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। साथियों, बहुत दिनों बाद मैं असिस्टेंट रजिस्ट्रार का पुनः वीडियो बना रहा हूं। आप सभी भी वेट कर रहे थे, बहुत सारों की कमेंट भी आई, लेकिन साथियों बीच में क्या है कि नवरात्रि और दशहरा था, बीच में मैं भी गाँव गया था, इस वजह से नहीं बना पाया। अब आगे बढ़ते हैं साथियों, mppsc assistant Registrar का पार्ट बी के अंतर्गत unit 2 उच्च शिक्षा सामान्य प्रशासन का जो मास्टर वीडियो है साथियों, यहाँ पर मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। इससे पहले मैं लगभग सात यूनिट का, पूरी पूरी सात यूनिट का इसी प्रकार का मास्टर वीडियो बना चुका हूँ। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो जरूर देख ले। प्लेलिस्ट में जाकर के आप यूट्यूब चैनल पर जाएंगे, वहाँ पर प्लेलिस्ट बनी हुई है और वहाँ पर जाकर आप सभी वीडियो देख सकते हैं। और इन सभी वीडियो की जो विशेषता है साथियों वो ये है कि मोस्ट I am P जो mcq तो रहेंगे ही रहेंगे, साथ में आप देखेंगे पूरी यूनिट का जो सार है, पूरी यूनिट का जो निचोड़ है, वह भी मैंने आपको दे दिया है। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं निश्चित रूप से साथियों टॉप टेन में रैंक दिलाने वाला वीडियो है, आपकी जो रैंक है उसको अपडेट करने वाला, अपग्रेड करने वाला वीडियो है साथियों, ठीक है। तो साथियों आगे बढ़ते हैं हम और इसमें सिलेबस में क्या है समझते हैं। उच्च शिक्षा सामान्य प्रशासन में है मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी कि जो आपका एमपीपीएससी उसका संगठन एवं कार्य इसमें पढ़ना है। दूसरी बात, उत्तरदायित्व एवं नियंत्रण की जो अवधारणा है, चाहे वो प्रशासन पर विधायी नियंत्रण हो, कार्यपालिका नियंत्रण हो या न्यायिक नियंत्रण हो या स्थानीय प्रशासन से संबंध हो, इस संबंध में आपको पढ़ना है। फिर नागरिक एवं प्रशासन, जन सहभागिता, सूचना का अधिकार अधिनियम दो हज़ार पाँच है उसको पढ़ना है। और जन शिकायतों के निवारण की मशीनरियाँ और निष्ठा, आचार संहिता, शिकायत निवारण अधिकारी जो कि ओम्बुड्समैन या लोकपाल जिसे बोलते हैं, सीएम हेल्पलाइन नंबर जो आपका वन एट वन और लोक सेवा गारंटी अधिनियम दो हज़ार दस। तो साथियों इनसे संबंधित क्वेश्चन रहेंगे। और आपको बता दूं साथियों, ये क्वेश्चन जो है लगभग पचास प्लस तो इसमें क्वेश्चन लिए हैं, लेकिन मैं जब आप पूरा विश्लेषण आप देखोगे दो सौ से ज़्यादा ये mcq आप हो जाएंगे। और साथियों आपको मैं बिल्कुल कह सकता हूँ और दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर आप ये पूरा वीडियो ध्यान से देखते हो और हर एक बात सुनते हो तो निश्चित रूप से साथियों यहाँ से आपका कोई क्वेश्चन गलत होने वाला नहीं है। तो साथियों ये क्वेश्चन मैंने खुद तैयार करे हैं और आप देखेंगे साथियों बहुत मेहनत के बाद तैयार करें, इसलिए आपसे निवेदन है कि अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। और मैं तो ये बोलूँगा कि अगर आप नहीं करें अभी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पूरा वीडियो देखें और अगर आपको लगे कि हाँ यार निश्चित रूप से मेहनत करी है, है ना, निश्चित रूप से इसमें मैंने बहुत अच्छा इनपुट डाला है, तो आप फिर बाद में पुनः सब्सक्राइब जरूर करें और लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर भी करें। तो दोस्तों चलते हैं इस वीडियो की ओर। पहला क्वेश्चन है आपसे, आपसे मेरा निवेदन है कि आप क्या करें, इस क्वेश्चन को एक टेस्ट सीरीज की तरह लें और आप क्वेश्चन को पढ़ें और बाद में आप उसका आंसर देने का प्रयास करें। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, एमपीपीएससी की प्रथम परीक्षा कब आयोजित की गई? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। एमपीपीएससी की जो प्रथम परीक्षा है यानी कि एमपीपीएससी यानी कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने प्रथम परीक्षा कब आयोजित करी थी साथियों? तो ये आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। ये आप अगर यहाँ से लगाएंगे, मैं चार ऑप्शन बोलूँगा, समय ज़्यादा होगा इसलिए आप डायरेक्ट देख लेंगे। उन्नीस सौ अट्ठावन, क्या है? उन्नीस सौ अट्ठावन। तो एमपीपीएससी की प्रथम परीक्षा कब आयोजित की गई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में आयोजित की गई थी। ठीक है साथियों, आगे बढ़ते हैं, थोड़ा बहुत क्वेश्चन लूँगा उसके बाद इसके बारे में पूरा डिस्कस करूँगा।
अगला है एमपीपीएससी का गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ, जिसकी अधिसूचना किस तारीख को जारी की गई। इनके साथियों एमपीपीएससी का जो गठन हुआ है वो तो 1 नवंबर 1956 को हुआ है, लेकिन इसकी अधिसूचना कब जारी की गई ये क्वेश्चन आया भी है। तो साथ ध्यान रखना साथियों, 27 अक्टूबर, कब? 27 अक्टूबर 1956 को, 27 अक्टूबर 1956 को इसकी अधिसूचना क्या कर दी गई, जारी की गई है, 27 अक्टूबर 1956 को। याद रखना साथियों, वेरी इंपॉर्टेंट है, 27 अक्टूबर 1956 को इसकी अधिसूचना जारी की गई और इसकी स्थापना 1 नवंबर 1956 को की गई। ठीक है साथियों, आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला है एमपीपीएससी का गठन राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 की किस धारा के तहत किया गया है। यानी कि एमपीपीएससी का जो गठन हुआ है ना, वो राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के अंतर्गत ही हुआ है, तो वो किस धारा के अंतर्गत हुआ है आपको बताना है। इन चारों में से आप मन में सोच लें, मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता रहा हूँ। इन चारों में से अगर आप 118(3 लगा रहे हैं तो बिल्कुल राइट है साथियों, 118(3 के अंतर्गत इसका गठन किया गया है। ठीक है साथियों, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, एमपीपीएससी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? वेरी इंपॉर्टेंट साथियों, एमपीपीएससी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे आपको बिल्कुल पता होना चाहिए साथियों। इन चारों में से जो डीवी रेगे हैं ये एमपीपीएससी के कौन से प्रथम अध्यक्ष थे, और राजेश लाल बेहरा जो है वर्तमान में अध्यक्ष हैं, और ये विनय शंकर दुबे जो हैं आप देखेंगे एमपीपीएससी के सबसे ज़्यादा सबसे बड़ा कार्यकाल इनका ही रहा है। ठीक है, ये ध्यान रखना आप, जो महत्वपूर्ण बातें बता रहा हूँ ध्यान से सुन लेना साथियों। आगे बढ़ते हैं, आरसीपीवी नरोन्हा प्रशासनिक अकादमी कहाँ है? साथियों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि आरसीपीवी नरोन्हा प्रशासनिक अकादमी आपकी कहाँ है, ये आपको बिल्कुल पता होना साथियों। तो ये कहाँ पर है, ये आप सभी को पता है कहाँ पर है, ये ये आपकी भोपाल में है। कहाँ पर है? भोपाल में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं साथियों, एक और क्वेश्चन इससे संबंधित कि जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकादमी कहाँ है? तो साथियों आपको बताइए ये कहाँ पर है, ये आप देख लेंगे, उसका आंसर क्या होगा, सागर है। ठीक है, अब दोस्तों बात करते हैं इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन और हैं, जैसे कि एमपीपीएससी के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल होता है। जो एमपीपीएससी के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल क्या होता है आप मन में लगा लेंगे। अगर आप लगा रहे हैं छः वर्ष या बासठ वर्ष, बिल्कुल सही है साथियों। एमपीपीएससी के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष या फिर बासठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो ये होता है। और बात करें यूपीएससी के अध्यक्ष और सदस्यों के साथ वो छः वर्ष या पैंसठ वर्ष, लेकिन वो इसमें लगा हुआ नहीं है, इसलिए उसके बारे ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे। ठीक है साथियों, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है साथियों लोक सेवा गारंटी अधिनियम। लेकिन साथियों इससे पहले मैं थोड़ा एमपीपीएससी के बारे में बता दूं कि एमपीपीएससी जो है, ध्यान रखना, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का जो गठन है साथियों वो हुआ है एक अधिसूचना जो कि 27 अक्टूबर 1956 को जारी की गई और इसके अंतर्गत 1 नवंबर 1956 को इसका गठन हुआ। और साथियों मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का गठन राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 की धारा 118(3 के अंतर्गत हुआ, ये पहले ही बता चुका हूँ। इसकी प्रकृति क्या है साथियों, इसकी प्रकृति क्या है, इसकी प्रकृति संवैधानिक है। ठीक है, इसकी प्रकृति संवैधानिक है, याद रखना, संवैधानिक है प्रकृति, यानी कि संविधान में वर्णन है। तो कहाँ पर वर्णन है आप देखेंगे भाग 14 जो है आपका, भाग 14 इससे संबंधित है और अनुच्छेद 308 से 323 के बीच में आप यहाँ पर देखेंगे। ठीक है, भाग 14 कहाँ से कहाँ तक है, 308 से 323 तक है। और भाग 14 जो है आपका यूपीएससी या जितने भी आप आयोग हैं लोक सेवा आयोग राज्य के, उनसे संबंधित, ये याद रखना साथियों। ठीक है, ध्यान रखना, अगर स्पेशल बोले कि एमपीपीएससी आयोग का जो गठन हुआ है, है ना, वो किस अनुच्छेद के अंतर्गत हुआ, ध्यान रखना अनुच्छेद 315 के अंतर्गत। अनुच्छेद 315 जो है स्पेशल राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग के लिए बात करता है और इसकी स्थापना अपने यहाँ पर 1 नवंबर 1956 में हुई है।
संरचना की बात करें साथियों तो एक अध्यक्ष व चार सदस्य होते हैं, एक अध्यक्ष व चार सदस्य होते हैं, लेकिन अधिकतम सात हो सकते हैं। अधिकतम कितने हो सकते हैं? अधिकतम सात हो सकते हैं। कार्यकाल छः वर्ष या बासठ वर्ष आयु है, आपको पता ही है, है ना। और आयोग के जो व्यय हैं वो राज्य की संचित निधि पर भारित हैं, ठीक है। और यह ध्यान रखना, यहाँ पर जो सेवा शर्तों का जो निर्धारण है वो कौन करते हैं? राज्यपाल करते हैं। याद रखना साथियों, सेवा शर्तों का निर्धारण इनका कौन करते हैं? राज्यपाल करते हैं। वो एम पी पी एस सी सेवा शर्त नियम उन्नीस सौ तिहत्तर के अंतर्गत करते हैं। और ध्यान रखना साथियों, यहाँ एम पी पी एस सी जो रिपोर्ट देता है वो किसको देता है? वो भी राज्यपाल को ही देता है। और जो राज्यपाल फिर राज्य विधानमंडल के समक्ष जो है प्रतिवर्ष रखते हैं, ठीक है। और नियुक्ति भी कौन करते हैं? राज्यपाल। यानी कि आप देखेंगे एमपीपीएससी आयोग के अध्यक्ष सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल करते हैं, रिपोर्ट भी वो राज्यपाल को देते हैं, सेवा शर्तों का निर्धारण भी राज्यपाल करते हैं। लेकिन पुनः नियुक्ति ध्यान रखना, पुनः नियुक्ति होती है नहीं है तो पुनः उसी पद पर नियुक्ति नहीं होगी, यानी कि जो सदस्य वो अध्यक्ष बन सकता है, है ना, समझ रहे हो बात, लेकिन अध्यक्ष पुनः अध्यक्ष नहीं बन सकता, यानी मतलब पुनः नियुक्ति उसी पद पर नहीं होगी, ध्यान रखना। त्याग पत्र किसको देंगे? त्याग पत्र भी राज्यपाल देंगे। लेकिन साथियों एक बहुत बात है ध्यान रखना, एक महत्वपूर्ण बात है ध्यान रखना, हटाने की शक्ति राज्यपाल को नहीं है, ये राष्ट्रपति को है, जो कि सुप्रीम कोर्ट की जांच के बाद होती है, ठीक है, ध्यान रखना। हटाने की शक्ति राष्ट्रपति को, मतलब राष्ट्रपति को है, राज्यपाल को नहीं है। आधार क्या है यहाँ पर साथियों? आधार साबित कदाचार होना चाहिए। प्रथम अध्यक्ष आपको पता ही है डी वी रेगे हैं और वर्तमान अध्यक्ष राजेश लाल मेहरा हैं, ठीक है साथियों। तो जो भी महत्वपूर्ण जानकारी थी साथियों वो मैंने आपको बता दी है, है ना। इसलिए आपसे निवेदन है कि अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर दें साथियों, बहुत मेहनत लगती है। और निश्चित रूप से साथियों आपको लग रहा है कि यार मेहनत करी है तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आगे बढ़ते हैं साथियों, अब सातवें क्वेश्चन के बाद आठवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आठवां क्वेश्चन है, देखो मैंने आपको एमपीपीएससी के बारे में जितनी भी महत्वपूर्ण बातें सब बता दी। अब चलते हैं लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2010 मध्य प्रदेश राज्य द्वारा कब पारित किया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, ये सीधे से आपके सिलेबस में लगा हुआ है। लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2010 है ना। तो पहली बात तो कभी यूं पूछ सकता है ये अधिनियम कब आया? 2010 में आया। और मध्य प्रदेश राज्य द्वारा कब पारित किया गया है? ध्यान रखना साथियों, तो ये ध्यान रखना सत्रह अगस्त, कब? सत्रह अगस्त दो हज़ार दस, सत्रह अगस्त याद रखना, पंद्रह अगस्त नहीं, ऐसा हो सकता है पंद्रह अगस्त के दो दिन बाद, सत्रह, सत्रह पे खतरा, तो सत्रह अगस्त दो हज़ार दस, ठीक है, याद रखना। ठीक है साथियों, आगे बढ़ते हैं, फिर इसके भी डिस्कस करेंगे, फिलहाल थोड़ा आगे बढ़ लेते हैं। लोक सेवा गारंटी अधिनियम दो हज़ार दस में कितनी धाराएं हैं? लोक सेवा आप देखेंगे लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2010 में कितनी धाराएं हैं? तो साथियों यहाँ पर आपको पता होना चाहिए ग्यारह, क्योंकि इतना अच्छा ये है लोक सेवा गारंटी अधिनियम, यानी कि लोगों को यहाँ पर सेवा की वो गारंटी का बिल्कुल दे दिया गया कि इतने दिन में आपको सेवाएं मिल मिल जाएगी, तो ये गारंटी दे दी गई थी ग्यारह, एक पे एक ग्यारह, याद रखना कितनी धाराएं, ग्यारह धाराएं हैं, ठीक है, याद रखेंगे साथियों। लोक सेवा गारंटी अधिनियम दो हज़ार दस में ग्यारह धाराएँ हैं और जो महत्वपूर्ण धाराएँ हैं साथियों उसमें ध्यान रखना, आप देखेंगे यहाँ पर जो छठी धारा है वो अपील से संबंधित है, ठीक है, और सातवीं धारा आपकी पेनल्टी से संबंधित है, ठीक है, याद रखना। और आपकी जो धारा चार है उसमें निश्चित की गई जो समय सीमा के भीतर सेवा प्रदान करने का अधिकार दिया गया है, निश्चित की गई समय सीमा के भीतर सेवा प्राप्त करने का जो अधिकार है वो चार में है, लेकिन निश्चित की गई समय सीमा में सेवा प्रदान करना ये पाँच में है, ध्यान रखना, दोनों में थोड़ा सा अंतर है।
पाँचवें में है निश्चित की गई समय सीमा में सेवा प्रदान करना, मतलब सेवा देना लोगों को, है ना, ये पाँच में है। लेकिन निश्चित की गई समय सीमा के भीतर सेवा प्राप्त करने का जो अधिकार है वो चार में है। याद रखना साथियों, पुनः बोल रहा हूँ, आपकी ग्यारह चार में है निश्चित की गई जो समय सीमा के भीतर सेवा प्राप्त करने का अधिकार। जैसे अगर जाति प्रमाण पत्र बनाना है तो एक निश्चित समय सीमा दे दी गई भी इतने दिन में बना बनेगा, तो आपका अधिकार है कि इतने दिन में आपको प्राप्त करने का, तो ये अधिकार चार में, लेकिन प्रदान कौन करेगा, जो प्रदान करेगा ना वो पाँच में। निश्चित की गई समय सीमा में सेवा प्रदान करना ये पाँच में है, ठीक है। यानी कि चार आपसे संबंधित अगर आप जाति प्रमाण पत्र बना रहे हो और पाँच जो है उनको प्रदान करना है वो उन अधिकारियों से संबंधित है, ठीक है। और छः में अगर नहीं करता तो अपील है, और सात में फिर अगर दिक्कत है तो पेनल्टी भी लग सकती है, ठीक है। तो ये साथियों इस प्रकार से आपको जो महत्वपूर्ण धारा है मैंने आपको बताई है। फिर आगे बढ़ते हैं इसमें। अगला है लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2010 में अपील किस धारा के अंतर्गत, अभी बताया मैंने अपील किस में करेंगे, अपील धारा छः, ठीक है। छठी का दूध याद दिला देंगे अगर अपील करके, ठीक है। तो अपील याद रखना छः, लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2010 में अपील किस धारा के अंतर्गत है, तो ये आपको याद करने को बता रहा हूँ, छठी का दूध याद दिलाना है, धारा छः, ठीक है। आगे बढ़ते हैं साथियों। अगला है लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2010 में पेनल्टी किस धारा की, अभी बताया छः में क्या है, छः में थे आपका क्या, छः में आप, आप यहाँ पर देखेंगे साथियों कि छः में आपका अपील है, तो सात में आपका क्या हो जाएगा, अपील के बाद में जस्ट बाद में क्या है, अगर अपील के बाद में क्या है पेनल्टी है, ठीक है। अगर देखा है कि वास्तविक में समय सीमा में अगर उसने काम नहीं किया तो उसको पेनल्टी लग सकती है, आपको पता ही है, ये पूरा आपने पढ़ा ही होगा, है ना, ज़्यादा इस पर गौर कर लेंगे। अगला है साथियों, अधिसूचित सेवाओं को समय सीमा में नागरिकों को प्रदान करने की गारंटी देने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा है। साथियों आपको पता है जब 2010 में ये जो आया था ना, तब मध्य प्रदेश सरकार ने यहाँ पर पूरा प्रचार किया था कि ये देश का ही नहीं बल्कि दुनिया का पहला ऐसा कानून है, जो पहला ऐसा आप देखेंगे राज्य है मध्य प्रदेश जो कि लोक सेवा की गारंटी दे रहा है। तो साथियों यहाँ पर आपको सबको पता ही है यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आपका एमपी। समझ में आ रहा है आपको क्या हो जाएगा, यहाँ पर एमपी हो जाएगा। यानी कि अगर कोई पूछ ले कि जो एमपी एक ऐसा राज्य है जिसने समय सीमा में नागरिकों को जो है सेवाएं प्रदान करने की गारंटी दी है, ये देश का भी पहला राज्य है और ऐसा बताया जाता है कि विश्व का भी ऐसा पहला ऐसा कोई राज्य या फिर देश रहा है जहाँ इसने इस प्रकार की सेवाएं प्रदान करी है, ठीक है साथियों, बहुत महत्वपूर्ण याद रखना। अगला है CM helpline number, very important साथियों, सीएम हेल्पलाइन नंबर कई बार हो सकता है इसमें भी कंफ्यूजन हो जाए, तो वन एट वन है ना, कंफ्यूजन नहीं होना है, one eight one, one eight one CM helpline number याद रखना साथियों, सीएम हेल्पलाइन नंबर। अब हम बात करते हैं लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2010 की साथियों, तो आपको पता ही है कि लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2010 17 अगस्त 2010 को मध्य प्रदेश राज्य द्वारा पारित एक विधेयक है और इसके अनुसार लोक सेवकों को तय समय सीमा में काम को पूरा करना होगा और ऐसा न होने पर जवाबदेही तय कर कर उन पर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। ये था आपका लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2010। अब बात करते हैं सीएम हेल्पलाइन नंबर पर, तो आपको बता दिया है वन एट वन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सीएम हेल्पलाइन का प्रारंभ कब से किया गया है? तो साथियों बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्योंकि ये तो सबको पता होता है कि सीएम हेल्पलाइन नंबर 181 है, लेकिन इसका जो प्रारंभ है वो कब किया गया साथियों ये पता होना चाहिए। तो ध्यान रखना साथियों, ये कब किया गया? 31 जुलाई 2014 को। 31 जुलाई 2014 को। आपको पता होगा 31 जुलाई को एक विशेष दिवस भी मनाया जाता है। आप कमेंट करके बताएंगे 31 जुलाई को कौन सा दिवस मनाया जाता है। तो 31 जुलाई 2014 से, ध्यान रखना 2014 है ना, सीएम हेल्पलाइन का प्रारंभ कब से किया गया? 2014 से। याद रखेंगे मोदी जी कब प्रधानमंत्री बने थे ना, इस प्रकार से चीज़ों को आप रिलेट करके याद करेंगे तो याद हो जाएगा। तो सीएम हेल्पलाइन का प्रारंभ 31 जुलाई 2014 से किया गया, याद रखना है। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगला क्वेश्चन है सीएम हेल्पलाइन की टैगलाइन क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, ध्यान रखना, जन हेतु जन सेतु। क्या है? जन हेतु जन सेतु। जन हेतु जन सेतु यानी कि जनों के लिए, लोगों के लिए जन सेतु बनाया गया है, जिसे बोलते हैं सीएम हेल्पलाइन। वेरी इंपॉर्टेंट साथियों, याद रखना, ये पहला वाला सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, सीएम हेल्पलाइन की शिकायत अब किसके माध्यम से भी की जा सकती है? साथियों आपको पता है अब सीएम हेल्पलाइन जो है उसकी शिकायत अब किसके माध्यम से की जा सकती है? तो व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम है, इनमें से कोई नहीं। तो साथियों आपको पता है व्हाट्सएप के माध्यम से भी की जा सकती है। और आपको बता दूं, वो हो सकता है कभी नंबर भी पूछ ले, तो आपको बता दूं seven five five two double five double five eight two. दोनों ध्यान से सुन लेंगे क्या नंबर है, seven five five two double five double five eight two. ये है व्हाट्सएप की सुविधा प्रदान की गई है और इसमें व्हाट्सएप नंबर जो दिए हैं इसके माध्यम से नागरिकों को उनके द्वारा दर्ज शिकायत की स्थिति की जानकारी प्राप्त लेने एवं उनकी योजनाओं की जानकारी लेने प्रदान करने की सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। तो व्हाट्सएप के माध्यम से साथियों ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है साथियों, भारत के प्रथम लोकपाल। अब ये तो हो गया आपका सीएम हेल्पलाइन से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। ठीक है साथियों, अब अपन बात करते हैं, अच्छा एक और चीज़ जो केंद्र सरकार जो कर रही है, जिस प्रकार से अपने यहाँ सीएम हेल्पलाइन है, इसी प्रकार से सीपी ग्राम्स जो है, है ना, ये केंद्रीकृत लोक शिकायत समाधान और मॉनिटरिंग पद्धति है सीपी ग्राम्स। इसके बारे में भी थोड़ा ध्यान रखेंगे। इसके माध्यम से भी क्या होता है साथियों, एक उमंग ऐप भी लॉन्च किया गया है जिसके माध्यम से शिकायत दर्ज की जा रही है। समझ में आ रहा है मैं क्या बात कर रहा हूँ? मैं बात कर रहा हूँ कि अपने यहाँ पर जैसे सीएम हेल्पलाइन 181 है, इस प्रकार से अगर देश की बात करें तो देश में एक सीपी ग्राम्स जो है चल रहा है, जिसमें केंद्रीकृत लोक शिकायत समाधान और मॉनिटरिंग पद्धति है ये, जिसके तहत उमंग ऐप द्वारा शिकायत दर्ज की जा रही है। ये भी आपको पता होना ही चाहिए। ठीक है, सिर्फ आप ये नहीं देखें साथियों, वीडियो के साथ साथ मेरी बातें भी सुने। मैं बहुत सारी बातें बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो में तो हर चीज़ें लेना संभव नहीं, बहुत समय लगता है इन चीज़ों को बनाने में, लेकिन मैं बहुत सारी बातें बता रहा हूँ, उसको ध्यान से सुने। और मेरा निवेदन है आप वीडियो को बार बार सुने, है ना। अगर आपको ऐसा लग रहा है ना बहुत ज़्यादा फायदा, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप बार बार सुनेंगे साथियों तो आपको याद भी हो जाएगा और आप निश्चित रूप से एग्जाम हॉल में सही करके आएंगे। ठीक है साथियों, तो ये हो गया आपका सीएम हेल्पलाइन से संबंधित। अब बात करते हैं साथियों भारत के जो लोकपाल हैं, लोकपाल के बारे में बात करते हैं। तो भारत के प्रथम लोकपाल सबको पता होना ही चाहिए। भारत के प्रथम लोकपाल जो है कौन है साथियों? ध्यान रखना जस्टिस पीसी घोष या जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष, यानी भारत के प्रथम लोकपाल है। ठीक है, अगर आपको नहीं याद है तो बिल्कुल याद कर ले, बहुत महत्वपूर्ण है। वैसे तो आप सभी अगर mppsc की तैयारी करते हैं आपको पता होगा ही सही। अगला है लोकपाल यानी कि ओम्बुड्समैन का सिद्धांत सबसे पहले किस देश ने अपनाया? साथियों सभी को पता होना ही चाहिए कि ओम्बुड्समैन यानी कि लोकपाल जो है, है ना, भ्रष्टाचार को रोकने वाली जो एक प्रकार की संस्था है साथियों, तो वो जो है आप स्वीडन से आया। सबसे पहले कहाँ पर? स्वीडन में। याद रखना सबसे पहले कहाँ पर? स्वीडन में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, स्वीडन, याद रखना स्वीडन, है ना।
आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला क्वेश्चन है भारत में लोकपाल का कार्यकाल कितना है। साथियों वेरी इंपॉर्टेंट है, भारत में जो लोकपाल का जो कार्यकाल है, है ना, वो आपको बताना है साथियों, ध्यान रखना पाँच वर्ष, कितना, पाँच वर्ष या सत्तर वर्ष आयु। याद रखें साथियों अधिकतम उम्र सत्तर वर्ष है, लेकिन न्यूनतम उम्र भी दे रखी है इसमें, न्यूनतम उम्र जो है पैंतालीस वर्ष होना चाहिए, अधिकतम उम्र सत्तर वर्ष। और साथियों कार्यकाल कितना है, पाँच वर्ष, कार्यकाल कितना है, पाँच वर्ष। याद रखना ओम्बुड्समैन या लोकपाल जो अपने यहाँ पर बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है साथियों, लोकायुक्त का कार्यकाल होता है। लोकायुक्त, समझ रहे हो बात, लोकायुक्त कार्यकाल। देखो साथियों बहुत सारी जगह जो है इसमें सत्तर वर्ष भी दे रखा है अधिकतम, लेकिन आप ध्यान रखें कार्यकाल अपने यहाँ पर एमपी में पाँच और सत्तर, पाँच और पैंसठ है। क्या है, पाँच और पैंसठ, यानी कि आपका साथियों यह पूछा भी गया और यही सही माना गया है, पाँच वर्ष या पैंसठ वर्ष आयु। ये क्वेश्चन आ चुका है पहले भी एम पी पी एस सी और एम पी के अन्य एग्जाम में कि लोकायुक्त का कार्यकाल होता है, तो यहाँ पर माना है पाँच पैंसठ, ठीक है, याद रखना पाँच वर्ष या पैंसठ वर्ष आयु है ना, ये दोनों माना है, ठीक है, याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट। इसमें भी न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, यानी कि लोकायुक्त बनने के लिए न्यूनतम जो आयु है या उम्र है वो पैंतालीस वर्ष तो होना ही चाहिए। आपको पता ही है राष्ट्रपति के लिए कम से कम पैंतीस वर्ष चाहिए, विधायक बनने के लिए कम से कम पच्चीस चाहिए, ठीक है। इस प्रकार से आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर साथियों लोकायुक्त बनना है या लोकपाल बनना है तो कम से कम पैंतालीस वर्ष आयु चाहिए। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथियों, मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त आपको पता होना ही चाहिए पीवी दीक्षित, है ना, माधुरी दीक्षित नहीं साथियों, पीवी दीक्षित। मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन है? पीवी दीक्षित, ठीक है। और ध्यान रखना ये जो रघुनाथ भाव है ये ऑप्शन में ऐसे नहीं दिया है मैंने, रघुनाथ जो भावे हैं ये भाव लिख दिया है, रघुनाथ भावे हैं, ये प्रथम उप लोकायुक्त है। प्रथम उप लोकायुक्त कौन है? रघुनाथ भावे हैं। याद रखना प्रथम उप उप लोकायुक्त कौन है? रघुनाथ भावे हैं। और इसमें जो आंसर आपका पीवी दीक्षित हो ही गया मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त। और ध्यान रखना साथियों जस्टिस एन के गुप्ता जो है ना आपके, जस्टिस एन के गुप्ता यानी कि नरेश गुप्ता, ये एमपी के वर्तमान लोकायुक्त है। ध्यान रखना एमपी के वर्तमान लोकायुक्त हैं। जो भी बातें बता रहा हूँ ध्यान से सुन ले साथियों। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश के वर्तमान लोकायुक्त कौन है? तो वर्तमान लोकायुक्त अभी बताया मैंने आपको कौन है, जस्टिस एन के गुप्ता, ठीक है, यानी कि एन के का मतलब क्या है, नरेश गुप्ता, ठीक है। आगे बढ़ते साथियों, एमपी लोकायुक्त की स्थापना कब हुई? साथियों एमपी में लोकायुक्त की स्थापना कब हुई, ध्यान रखना साथियों वेरी इंपॉर्टेंट। एमपी में कब से लोकायुक्त की स्थापना हो चुकी है? उन्नीस सौ इक्यासी से ही हो चुकी है, ठीक है, ध्यान रखना। जनरली अपनों को ऐसा लगता है कि दो हज़ार उन्नीस में लोकपाल आया तो हो सकता है, बाद में नहीं साथियों, उन्नीस सौ इक्यासी में ही एमपी में लोकायुक्त की स्थापना पहली बार हो गई थी, उन्नीस सौ इक्यासी, याद रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला क्वेश्चन है भारत के प्रथम लोकपाल कब नियुक्त किए गए? भारत के प्रथम लोकपाल तो आपको बताइए अभी दो हज़ार उन्नीस में है ना, भारत में अगर बात करें तो दो हज़ार उन्नीस में किए गए, ठीक है। और अगर ध्यान रखना साथियों वेरी इंपॉर्टेंट है ये, कब किए गए? दो हज़ार उन्नीस में किए गए, दो हज़ार उन्नीस में किए गए, याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला क्वेश्चन है लोकपाल से संबंधित कि लोकपाल एवं लोकायुक्त बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? अभी मैंने बताया न्यूनतम उम्र इसमें कितनी है, पैंतालीस है, ध्यान रखना न्यूनतम कितनी है, पैंतालीस है, कितनी है, पैंतालीस है, पैंतालीस, फोर्टी फाइव, ठीक है। अगला है लोकपाल अध्यक्ष व सदस्य सहित कुल कितने सदस्य होते हैं? साथियों आपको बता दूं बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, लोकपाल है ना, एक अपन बोलते हैं लोकपाल एक कोई व्यक्ति नहीं है, लोकपाल एक पूरी संस्था है। उस लोकपाल में आप देखेंगे कि चार न्यायिक सदस्य और चार गैर न्यायिक सदस्य और एक अध्यक्ष, इस प्रकार से चार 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 प्लस चार आठ और एक एक अध्यक्ष कितने हो जाएंगे नौ। यानी कि आप देखें कुल सदस्य जो है अध्यक्ष सहित वो नौ हो जाएंगे। और अगर अध्यक्ष के अलावा पूछें आपके जो लोकपाल के मेन है उसके अलावा पूछें तो आठ है। ध्यान रखना लोकपाल अध्यक्ष और सदस्य सहित कुल कितने सदस्य हैं तो साथियों ये नौ हैं, याद रखना साथियों। आगे बढ़ते हैं, किस राज्य में प्रथम लोकायुक्त की स्थापना हुई? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, किस राज्य में प्रथम लोकायुक्त की स्थापना हुई साथियों? तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना साथियों। यहाँ पर जो है अगर आपको सही याद हो या मध्य प्रदेश मत लगाया ना आप, महाराष्ट्र है। क्या है? महाराष्ट्र। कई बार ऐसा होता है कि यार अपन देखते हैं अपने एमपी में पूछ रहा है मतलब तो मध्य प्रदेश लगा दो, है ना, ऐसा मत करना। यहाँ पर महाराष्ट्र है। किस राज्य में प्रथम लोकायुक्त की स्थापना हुई? तो वो हुई है महाराष्ट्र में, याद रखना साथियों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, लोकपाल की चयन समिति के सदस्य होते हैं। देखो साथियों वैसे तो ऑप्शन आपके चार ही आते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर लगभग सभी ले लिए क्योंकि आपको याद रहे कि लोकपाल की चयन समिति के सदस्य होते हैं। तो लोकपाल की जो चयन समिति है साथियों उसमें सदस्य में बात करेंगे तो एक तो प्रधानमंत्री होते हैं जो कि अध्यक्ष होते हैं। याद रखना लोकपाल की जो चयन समिति होती है, लोकपाल को है ना चयनित करते हैं, तो उसके जो सदस्य होते हैं उसमें प्रधानमंत्री होते हैं जो कि अध्यक्ष होते हैं, और लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा के अध्यक्ष भी होते हैं, लोकसभा में विपक्ष के नेता भी होते हैं, भारत के मुख्य न्यायाधीश होते हैं और राष्ट्रपति द्वारा प्रभु नियुक्त कोई प्रबुद्ध व्यक्ति भी होता है। ध्यान रखना साथियों, ये चार पांच व्यक्ति महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा का विपक्ष नेता, भारत के मुख्य न्यायाधीश और राष्ट्रपति द्वारा जो नियुक्त प्रबुद्ध व्यक्ति, यानी इस प्रकार से उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, वैसे तो चार ऑप्शन ही रहते हैं, लेकिन मैंने यहाँ ज़्यादा दे दिया ताकि आपको याद रखने के लिए आसानी हो। ठीक है, इसी प्रकार साथियों आपको बताओ इनमें से लोकायुक्त की चयन समिति के सदस्य नहीं होते हैं। अब आपको होते नहीं, आप इनमें से कौन नहीं है ये बताना है। तो लोकायुक्त में चयन समिति में कौन नहीं होता है? तो साथियों मुख्यमंत्री होते हैं, बिल्कुल मुख्यमंत्री तो अध्यक्ष होते हैं, विधानसभा अध्यक्ष बिल्कुल ये भी होते हैं, ठीक है, और विधानसभा के विपक्ष नेता ये भी होते हैं, राज्य उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश ये भी होते हैं, और राज्यपाल द्वारा नियुक्त प्रबुद्ध व्यक्ति ये भी होते हैं। तो इनमें से कोई नहीं, मतलब ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो इसमें नहीं होता है, सभी होते हैं। ठीक है, ये ध्यान रखना, यहाँ आंसर ही हो जाएगा। आंसर क्वेश्चन किस प्रकार से पूछ रहा है उस पर भी डिपेंड करता है। ठीक है साथियों, तो इस प्रकार साथियों जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके जो लोकपाल से बन रहे थे मैंने आपको करवा दिए हैं, है ना। अगर आपको लगता है कि बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है साथियों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस भी करें ताकि जो और भी महत्वपूर्ण वीडियो, और अगर आप बोलोगे और समय मिलेगा तो मैं इनका है ना बिल्कुल एक मंथन वीडियो भी बना दूंगा, उसमें पाँच सात या दस मिनट में पूरा पूरी यूनिट समाप्त है ना, तो वो बाद में बनाएंगे अपन, है ना, एग्जाम समय। लेकिन अभी आप ये वीडियो देखें, बार बार देखें, और अगर आपको इसकी पी डी एफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल shyamlal choudhary आप टेलीग्राम पर सर्च करेंगे तो निश्चित रूप से साथियों आपको वहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है साथियों, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत उन्नीस सौ चौंसठ में केंद्रीय सिविल सेवा के लिए आचरण नियम बनाए गए? वेरी इंपॉर्टेंट साथियों, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत उन्नीस सौ चौंसठ में केंद्रीय सिविल सेवा के लिए आचरण नियम बनाए गए? साथियों आपको बताएं जो सिविल सेवक होते हैं ना, जो अधिकारी लोग होते हैं उनके लिए भी आचरण नियम बनाए गए हैं, आचार संहिता होती है उनके लिए भी। अपनी आचार संहिता सिर्फ वो नहीं जो अपन वोट डालने डाल, डाल जाते हैं उसके पहले लगती है वो, इसके अलावा अधिकारियों के लिए भी एक आचरण संहिता होती है, है ना। तो साथियों कोड ऑफ कंडक्ट जो है यहाँ पर, तो साथियों यहाँ पर उन्नीस सौ चौंसठ में केंद्र सरकार द्वारा ये बनाई गई थी, लेकिन किस अनुच्छेद के अंतर्गत ये बात आई थी, ध्यान रखना अनुच्छेद तीन सौ नौ, है ना, अनुच्छेद तीन सौ नौ के अंतर्गत ये बनाई गई थी, याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट। और ये भी याद रखना कि ये भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत तो है ही है, लेकिन कब बनाई गई थी केंद्रीय सिविल, तो ये उन्नीस सौ चौंसठ में बनाई गई थी और उसके जस्ट एक साल बाद अपने एम पी में बनाई गई थी। ध्यान रखना केंद्रीय सिविल सेवा के लिए आचरण नियम कब बनाया गया था ये तो आपको पता ही हो गया, उन्नीस सौ चौंसठ, चौंसठ योगिनी गावत, तो चौंसठ में, ठीक है। केंद्रीय सिविल सेवा के लिए आचरण नियम कब बनाया गया, उन्नीस सौ चौंसठ में बनाए गए। अगर वहीं बात करें साथियों कि मध्य प्रदेश के गठन के बाद मध्य प्रदेश सिविल सेवा आचरण नियम कब बनाया गया, तो वेरी इंपॉर्टेंट साथियों उन्नीस सौ पैंसठ, है ना। आ, पूरे देश में चौंसठ में बनाया गया और जैसे एक वर्ष बाद, है ना, चौंसठ में पूरे देश में आचरण नियम बनाए गए सिविल सेवकों के लिए, तो वहीं अब देखिए एमपी में उन्नीस सौ पैंसठ में बनाए गए, ठीक है, उन्नीस सौ पैंसठ में बनाए गए, याद रखना साथियों, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, लोक सेवकों हेतु आज जो है आदर्श या आचरण संहिता जो है में सम्मिलित है, ये आचार्य संहिता लिख दिया है, ये गलत हो गया है, थोड़ा ध्यान देख लेंगे। लोक सेवकों हेतु जो आप देखेंगे जो आचार संहिता है में सम्मिलित है, तो लोक सेवकों को क्या करना चाहिए साथियों, देखो राजनीतिक गतिविधियों पर प्रतिबंध है, यानी जो लोक सेवक हैं, है ना, जो लोक सेवक होते हैं उनकी राजनीतिक गतिविधियों पर प्रतिबंध है, यानी कि वो सिर्फ वोट तो डाल सकते हैं लेकिन इसके अलावा किसी भी पार्टी का समर्थन नहीं कर सकते, आपको सभी को पता है, है ना। ईमानदारी और सत्यनिष्ठ बने रहते हैं और तटस्थता व निष्पक्षता रहती है। उपहार लेने का निषेध, ध्यान रखना साथियों, जब भी आप सिविल सेवक हैं तो उपहार लेने का निषेध किया गया है यहाँ पर, ध्यान रखना, ये खिलाफ है, मतलब कहीं कहीं आचरण नियमों के खिलाफ है। और संविधान और विधि का पालन आवश्यक है साथियों, आपको पता है संविधान और जो है यहाँ पर जो विधि का जो पालन करना ये आवश्यक है। यानी कि कहने का मतलब ये है साथियों कि अगर भारतीय लोक सेवकों हेतु जो आचरण संहिता अगर वो नहीं बनाई जाती तो बहुत सारी हो सकता है भ्रष्टाचार होते हैं, इसलिए भारतीय लोक सेवकों हेतु एक आचार संहिता बनाई गई है जिसके अंदर लोक सेवकों की समस्त राजनीतिक गतिविधियों पर प्रतिबंध है, अर्थात लोक सेवक मात्र मतदान कर सकता है, इसके अलावा कोई भी राजनीतिक गतिविधियाँ नहीं करेगा, वो किसी बीजेपी कांग्रेस किसी का समर्थन नहीं करेगा, है ना, या किसी का विपक्ष में भी नहीं रहेगा। दूसरी बात, उपहार लेने का निषेध किया गया है और ले तो सरकार को जानकारी देना भी आवश्यक है साथियों, ये भी बताया गया है। तीसरी बात, किसी भी लोक सेवक को सरकार की तात्कालिक नीति की आलोचना करने का भी अधिकार नहीं है, है ना, किसी भी लोक सेवक को सरकार की जो तात्कालिक नीति है उसकी आलोचना करने का भी अधिकार नहीं है। संविधान विधि नियमों का पालन करना भी आवश्यक है और तटस्थता व निष्पक्षता बनाए रखना है और प्रत्येक मामले को केवल गुण अवगुण के आधार पर देखना है। और साथियों उत्तरदायित्व एवं पारदर्शिता भी बनाए रखना है और ईमानदारी सत्यनिष्ठ भी बने रहना है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण बातें मैंने आपको बता दी, जो भी आपके सिलेबस में लगा हुआ है लगभग हर पहलू को मैंने छूने का प्रयास किया है। आप बताएं कैसा लगा वीडियो, आप कमेंट करके भी जरूर बताएं साथियों कि कैसा लगा आपको वीडियो, क्योंकि उससे है ना होता तो क्या एक छोटी सी कमेंट होती है आपकी, एक मिनट भी नहीं लगेगा, है ना, लेकिन उससे बड़ा वो प्रोत्साहन मिलता है और अपन लगता है कि नहीं अपन बना पा रहे हैं कि नहीं बना पा रहे, अपन सही पढ़ा पा रहे हैं कि नहीं पढ़ा पा रहे, ये सब हमारा भी आकलन होता है, हमारा भी फीडबैक मिलता है, इसलिए आप जरूर कमेंट करा कर कीजिए साथियों, ठीक है, है ना। इस बात को बिल्कुल आप ध्यान से लें। अगला है, किसी भी कार्य को करने की दृढ़ इच्छा शक्ति क्या कहलाती है। देखो आपके उसमें सिलेबस में एक लगा हुआ है निष्ठा, है ना, तो क्वेश्चन इस प्रकार से आ सकता है कि निष्ठा का मतलब क्या है, किसी भी कार्य को करने की दृढ़ इच्छा शक्ति क्या कहलाती है साथियों, निष्ठा, यानी कि निष्ठा होनी चाहिए। एक सिविल सेवक है तो उसमें निष्ठा होनी चाहिए, है ना, किसी कार्य को करने की दृढ़ इच्छा शक्ति होना चाहिए, है ना, आप में भी दृढ़ इच्छा शक्ति होना चाहिए।
है ना। अगर दृढ़ इच्छा शक्ति होगी तभी आप उस कार्य को कर पाएंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे, है ना। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। अगला है सूचना का अधिकार अधिनियम। ये बिल्कुल है, सूचना का अधिकार अधिनियम जो है साथियों आपको बताना है कि ये कब आया। तो साथियों सभी को पता होगा ये सूचना का अधिकार अधिनियम जो है ये 2000, इसे बोला ही जाता है सूचना का अधिकार अधिनियम 2005। तो साथियों 2005 है, ये वेरी इंपॉर्टेंट याद रखना। सूचना का अधिकार अधिनियम कब आया, तो ये कब आया, 2005 में आया। ध्यान रखना साथियों कब आया है, 2005 में आया। इसे बोलते हैं आरटीआई एक्ट 2005। वेरी इंपॉर्टेंट साथियों, ध्यान रखना सूचना का अधिकार, ठीक है। अभी सूचना का अधिकार क्या है थोड़ा आपको पता ही होगा, लेकिन बता दूं, सूचना के अधिकार का सामान्य अर्थ यह है कि राष्ट्र के प्रत्येक नागरिक तक सरकारी कार्यों, निर्णयों तथा उसके निष्पादनों से संबंधित फाइलों तथा दस्तावेजों तक औचित्यपूर्ण स्वतंत्र पहुंच होनी चाहिए, अर्थात सरकारी कार्यकलापों में पारदर्शिता होनी चाहिए। यानी कि साथियों ये जो पारदर्शिता, इसको लाने के लिए सूचना का अधिकार अधिनियम दो हज़ार जो पाँच आपका लाया गया, ठीक है साथियों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और साथियों ये क्यों लाया गया आपको पता है, उन्नीस सौ पिचहत्तर में पहली बार जब उत्तर प्रदेश सरकार बनाम राजनारायण मामले में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि लोक प्राधिकारियों द्वारा सार्वजनिक कार्यों का ब्यौरा जनता को प्रदान करने की व्यवस्था की जाए, क्योंकि उसके पहले तो गोपनीय रख रहे थे, तो उसके बाद में फिर ये चीज़ आई साथियों, ठीक है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है साथियों, याद रखना। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। मैं आपको क्वेश्चन ही नहीं करा रहा हूँ, क्वेश्चन से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें बता रहा हूँ, तो जरूर आप ध्यान से सुने साथियों। अगला क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार विश्व में पहली बार सत्रह सौ छाछठ में कहाँ लागू किया गया, यानी वन सेवन सिक्स सिक्स में कहाँ लागू किया गया। पहले आपको ये सन भी याद रखना है, है ना, ध्यान रखना साथियों। सत्रह सौ छाछठ में आप देखें यहाँ पर कहाँ लागू किया गया सूचना का अधिकार विश्व में पहले, तो साथियों बहुत ही महत्वपूर्ण है, वेरी इंपॉर्टेंट है साथियों। यहाँ पर भी आपका स्वीडन है ना, स्वीडन, स्वीडन में लागू किया गया है। याद रखना साथियों कहाँ पर, स्वीडन में लागू किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट है, स्वीडन में लागू किया गया सूचना का अधिकार अधिनियम दो हज़ार पाँच, ठीक है साथियों। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आपका, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सूचना का अधिकार अधिनियम के अंतर्गत कितने अध्याय और धाराएं हैं। तो ध्यान रखना साथियों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कितने अध्याय और धाराएं हैं। तो याद रखना साथियों यहाँ पर जो है पाँच अध्याय और इकतीस धाराएं हैं। सूचना का अधिकार अधिनियम के अंतर्गत आप देखेंगे साथियों यहाँ पर कितने, पाँच अध्याय हैं और इकतीस धाराएं हैं, पाँच अध्याय और इकतीस धाराएं हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है साथियों, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पाँच अध्याय और इकतीस धाराएं। अगला है केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना कब की गई। केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना, आप साथियों देखो केंद्रीय सूचना आयोग और मध्य प्रदेश राज्य सूचना आयोग, इन दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए, इन दोनों की स्थापना कब हुई। तो याद रखना साथियों आपकी जो केंद्रीय सूचना आयोग है, है ना, आप बोल देखेंगे साथियों कि जो केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना मध्य प्रदेश में जो राज्य सूचना आयुक्त आयोग की स्थापना के बाद में हुई है, यानी कि यहाँ पर होती है बारह अक्टूबर दो हज़ार पाँच में केंद्र में, केंद्र में होती है बारह अक्टूबर दो हज़ार पाँच में। तो वहीं राज्य में आप देखेंगे बारह अगस्त 2005 में हो जाती, सॉरी 22 अगस्त 2005 में हो जाती है। ध्यान रखनी है 22 अगस्त 2005 में आप देखेंगे मध्य प्रदेश में राज्य सूचना आयोग की स्थापना हो गई है। तो वहीं पर आप बात करें अगस्त के बाद में अक्टूबर में, अगस्त है ना, अगस्त के बाद में अक्टूबर में आप देखेंगे यहाँ पर 12 अक्टूबर 2005 में केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना हुई है। तो ये दोनों आप बिल्कुल ध्यान रखें, ठीक है साथियों। तो मध्य प्रदेश राज्य सूचना आयोग की स्थापना अभी बताया मैंने कब होगी, तो ये 22 अगस्त में हो गई थी, ठीक है, 22 अगस्त 2005 में हो गई थी। वेरी इंपॉर्टेंट साथियों, ध्यान रखना। अच्छा एक और बात बताऊँ, ध्यान रखना, केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना आरटीआई एक्ट 2005 की धारा 12 के अंतर्गत हुई है। तो वहीं आरटीआई एक्ट 2005 की धारा 15 के अंतर्गत मध्य प्रदेश राज्य सूचना आयोग की स्थापना हुई है। ये दोनों बातें भी याद रखना, धारा 12 है केंद्रीय सूचना आयोग और धारा 15 है राज्य सूचना आयोग, दोनों की तुलना करके याद करोगे तो याद हो जाएगा। और गठन की बात करें तो 12 अक्टूबर 2005 केंद्र में है और 22 अगस्त 2005 एमपी राज्य में, ठीक है साथियों, ध्यान रखना। अगला है केंद्रीय सूचना आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, है ना। आपको पता है अब ये जो है यहाँ पर चेंज कर दिया गया है। अब यहाँ पर अध्यक्ष और सदस्यों का जो कार्यकाल है साथियों, आपको बताइए अब कितना वर्ष रह गया है, मात्र 3 वर्ष, ठीक है, ध्यान रखना। और ये भी केंद्र द्वारा निर्धारित होता है, है ना, और पुनर्नियुक्ति नहीं होती है, पुनर्नियुक्ति नहीं होती है, कार्यकाल 3 वर्ष कर दिया गया है, ध्यान रखना। केंद्रीय सूचना आयोग का कार्यकाल भी केंद्र द्वारा निर्धारित होता है और मध्य प्रदेश राज्य सूचना आयोग का जो कार्यकाल है वो भी केंद्र द्वारा निर्धारित होता है। इस पर काफ़ी ये जब एक्ट आया था तब बहुत सारी डिबेट भी हुई थी इस विषय पर कि यहाँ पर कहीं ना कहीं राज्यों में भी केंद्र का दबदबा करने के लिए गलत प्रकार की चीज़ें लाई गई है, इस प्रकार की बातें हो रही थी उस समय। याद रखना साथियों, यहाँ पर जो कार्यकाल है वो भी केंद्र द्वारा निर्धारित होता है, राज्य में भी हो चाहे आप केंद्र में हो। और ध्यान रखना जो वेतन भत्ते सेवा शर्तें भी हैं साथियों, वो केंद्र सरकार द्वारा ही निर्धारित है, यानी कहीं ना कहीं केंद्र सरकार का राज्यों पर थोड़ा एक पकड़ मजबूत करने के लिए एक प्रकार की चीज़ें अपन कह सकते हैं, इसलिए इसका विरोध भी हुआ था उस समय, ठीक है साथियों, बहुत महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते साथियों, मध्य प्रदेश राज्य सूचना आयोग के वर्तमान मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? मध्य प्रदेश राज्य सूचना आयोग के वर्तमान मुख्य सूचना आयुक्त, याद रखना साथियों, वेरी इंपॉर्टेंट। ये चारों नाम जो दे रखे हैं ना, ऐसे ही नहीं दे रखे, चारों नाम महत्वपूर्ण है, याद रखना। टी एन श्रीवास्तव कौन है, है ना, और अरविंद कुमार शुक्ला कौन है, और वजाहत हबीबुल्ला कौन है, और यशवर्धन कुमार सिन्हा कौन है, चारों ही महत्वपूर्ण है। और अभी बात करें इस क्वेश्चन की, तो मध्य प्रदेश राज्य सूचना आयोग के वर्तमान मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? तो वर्तमान मुख्य सूचना आयुक्त जो है साथियों वो है आपके अरविंद कुमार शुक्ला, यानी कि ए के शुक्ला, है ना। ए के शुक्ला आपके वर्तमान में मध्य प्रदेश के राज्य सूचना आयोग के वर्तमान मुख्य सूचना आयुक्त है या मुख्य प्रमुख है, ठीक है, याद रखना। इसी प्रकार से अगला क्वेश्चन इस प्रकार से है, मध्य प्रदेश राज्य सूचना आयोग के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? तो प्रथम कौन थे साथियों, मैं पहले बताया T N Srivastava. T N Srivastava पहले थे और अभी वर्तमान में अरविंद कुमार शुक्ला है, ठीक है साथियों, ये आपको ध्यान रखना ही है, ठीक है। और इस प्रकार साथियों यहाँ पर जो यशवर्धन कुमार सिन्हा है, ये साथियों अभी वर्तमान में केंद्रीय सूचना आयुक्त हैं, ठीक है, मुख्य सूचना आयुक्त हैं। और जो वजाहत हबीबुल्ला है, है ना, वजाहत हबीबुल्ला है, ये प्रथम थे, ठीक है, प्रथम है, याद रखना, प्रथम केंद्रीय सूचना आयुक्त थे आपके वजाहत हबीबुल्ला।
और अभी वर्तमान में है यशवर्धन कुमार सिन्हा। तो ये चारों आपको बता दिए हैं, बहुत महत्वपूर्ण याद रखना। अगला है प्रशासन पर नियंत्रण के मुख्य प्रकार हैं। साथ ही आपको पता है प्रशासन पर नियंत्रण के दो तीन मुख्य प्रकार हैं। प्रशासन पर नियंत्रण कैसे किया जा सकता है, आपको पता है प्रशासन जो होता है उस पर दो तीन प्रकार से नियंत्रण कर सकते हैं। एक है विधायी, ये विधायी लिख दिया गया है लेकिन विधायी है, विधायी नियंत्रण, कार्यपालिक नियंत्रण और न्यायिक नियंत्रण, यानी कि विधायी रूप से भी विधि बनाकर भी नियंत्रण कर सकते हैं, कार्यपालिक रूप से भी नियंत्रण कर सकते हैं और न्यायिक रूप से भी नियंत्रण कर सकते हैं। यानी कि उपरोक्त सभी इसका सही हो जाएगा। ठीक है साथियों, प्रशासन पर नियंत्रण विधायी रूप से, कार्यपालिक रूप से और न्यायिक रूप से सभी प्रकार से हो सकता है। अगला है प्रशासन पर विधायी नियंत्रण है। अब आपको बताना है इसमें से कौन सा प्रशासन पर विधायी नियंत्रण है। तो साथियों आपको पता है राष्ट्रपति का जो अभिभाषण होता है वो भी विधायी नियंत्रण आता है। बजट पर जो बहस होती है वह भी आपका कहीं ना कहीं विधायी नियंत्रण के अंतर्गत आता है। ठीक है साथियों, और बात करें अविश्वास प्रस्ताव, तो ये भी आपका कहीं ना कहीं किस में आता है, विधायी प्रशासन पर विधायी नियंत्रण के अंतर्गत आता है। अगर मैं बात करूँ और कौन कौन आते हैं तो ध्यान रखना साथियों, कुछ बातें बता रहा हूँ, ध्यान से सुन लेंगे। प्रशासन पर जो संसदीय नियंत्रण या विधायी नियंत्रण जो होता है साथियों, वो राष्ट्रपति का अभिभाषण भी हो सकता है, वो प्रश्नकाल हो सकता है, वो वाद विवाद तथा बहस हो सकती है, बजट पर बहस हो सकती है, स्थगन प्रस्ताव हो सकता है, अविश्वास प्रस्ताव हो सकता है, संसदीय समितियाँ भी हैं कहीं ना कहीं ये करती है, और लेखा परीक्षण भी हो सकता है। यानी कि जितने मैंने आपको बताया ये सभी राष्ट्रपति क्या कह सकते हैं अपन, प्रशासन पर विधायी नियंत्रण के लिए चीज़ें हैं। ठीक है साथियों, इसी प्रकार से साथियों अगर कोई आपसे पूछ ले कि प्रशासन पर कार्यपालिका नियंत्रण, तो बिल्कुल साथियों प्रशासन पर कार्यपालिका नियंत्रण भी होता है। ठीक है, और लोक प्रशासन पर कार्यपालिका द्वारा नियंत्रण के प्रमुख उपकरण इस प्रकार से हैं कि शासन की नीतियों का निर्धारण मुख्य कार्यपालिका द्वारा ही होता है। जो शासन की नीतियों का जो निर्धारण होता है वो मुख्य कार्यपालिका द्वारा होता है, ये भी आपको पता है। दूसरी बात, प्रशासनों की जो नियुक्ति है या स्थानांतरण है, निष्कासन का जो अधिकार है वो भी कार्यपालिका में ही निहित है। यानी कहने का मतलब ये है साथियों, जैसे जो सिविल सेवक हैं, जैसे आईएएस अधिकारी, आईपीएस अधिकारी है, इनके नीतियों का जो निर्धारण कौन करते हैं, कार्यपालिका करती है, तो कहीं ना कहीं वो नियंत्रण तो करते हैं ना इन पर। इसी प्रकार से इनकी नियुक्तियाँ करने की बात कर लो आईएएस अधिकारी की, इनके स्थानांतरण की बात कर लो, इनके निष्कासन की बात कर लो, तो उसमें भी कार्यपालिका भूमिका निभाती है। तो यहाँ इसके माध्यम से भी इन पर क्या करते हैं, नियंत्रण करने का प्रयास किया जाता है। बजट भी कार्यपालिका बनाती है और ये बजट भी कहीं ना कहीं कार्यपालिका नियंत्रण भी करता है, ध्यान रखना, कार्यपालिका नियंत्रण भी करता है बजट। और लोकमत से अपील भी की जा सकती है। तो ये भी कहीं ना कहीं क्या है, कार्यपालिका पर जो है प्रशासन पर कार्यपालिका नियंत्रण का प्रकार है। लोक सेवा संहिता जो मैंने अभी आपको बताई है ना, अनुशासनात्मक का जो कार्रवाई हो सकती है उन पर, ये सभी चीज़ें आपकी क्या कह सकते हैं, प्रशासन पर कार्यपालिका पर नियंत्रण है, है ना। इसी प्रकार से एक और बचता है प्रशासन पर जो न्यायिक नियंत्रण है साथियों, तो आपको बताइए प्रशासन पर न्यायिक नियंत्रण के भी कुछ प्रकार होते हैं और उसमें कुछ परिस्थितियों में होते हैं। तो न्यायालय द्वारा हस्तक्षेप किए जाने की कुछ परिस्थितियाँ होती हैं, मुख्य रूप से चार पाँच परिस्थितियाँ हैं, जैसे कि जब प्रशासनिक अधिकारी या प्रशासक क्या करे, अधिकार क्षेत्र का अभाव, यानी कि अपने अधिकार क्षेत्र के अभाव में या भौगोलिक सीमा से बाहर जाकर के अगर कोई निर्णय दे दे तो वहाँ पर जो है न्यायपालिका हस्तक्षेप कर सकती है। दूसरी बात, वो विवेक का अनुचित उपयोग कर ले अगर कोई अधिकारी, तो वहाँ भी न्यायपालिका कुछ कर सकती है। दूसरी बात, विधि संबंधी त्रुटि अगर हुई है, है ना। मतलब कहने का मतलब अधिकारी किसी कानून को गलत रूप से समझे तो उस विधि संबंधी त्रुटि में भी यहाँ पर न्यायपालिका जो है यहाँ पर उस पर नियंत्रण रख सकती है। दूसरी बात, तथ्य का पता लगाने में अगर त्रुटि हो, अपने कार्य में किन्हीं तथ्यों का पता लगाने में अगर त्रुटि करे कोई अधिकारी तो वहाँ पर भी न्यायालय जो हस्तक्षेप कर सकता है। और अपने कार्य में कोई प्रक्रिया संबंधी गलती करे यानी प्रक्रिया संबंधी त्रुटि में भी यहाँ पर क्या कर सकता है साथियों, यहाँ पर जो है न्यायालय हस्तक्षेप कर सकता है। यानी कि साथियों जितनी भी महत्वपूर्ण बातें थी इससे संबंधित वो मैंने बता दी है, आप ध्यान से सुन लेना। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान अनुच्छेद बत्तीस के तहत, मतलब भारतीय संविधान में अनुच्छेद बत्तीस के तहत सुप्रीम कोर्ट एवं अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत हाई कोर्ट कितने प्रकार की रिट जारी कर सकता है? साथियों वेरी इंपॉर्टेंट है। अब बताए भारत में पांच प्रकार की जो है रिट जारी हो सकती है, ठीक है, वो सुप्रीम कोर्ट करता है या हाई कोर्ट करता है। ध्यान रखना अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत कौन करता है, अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत करता है आपका सुप्रीम कोर्ट और दो सौ छब्बीस के अंतर्गत करता है आपका हाई कोर्ट। वेरी इंपॉर्टेंट साथियों, ध्यान रखना। तो साथियों यहाँ पर जो पांच प्रकार की रीट है वो आपको पता होना चाहिए। एक होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण, है ना, यानी कि गैर कानूनी रूप से बंदी बनाए गए व्यक्ति को स्वतंत्र करना होता है इसके अंतर्गत, इसे बोलते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण, ठीक है, ध्यान रखना। और एक होता है परमादेश, यानी कि परमादेश रीट द्वारा क्या होता है, न्यायालय सार्वजनिक निकाय, समझ रहे हो, सार्वजनिक निकाय, सार्वजनिक कर्मचारी, निगम या संस्था को आदेश दे सकते हैं कि वो अपने कर्तव्य का कानून के अनुसार पालन करें, यानी कि आदेश दे सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, समझ में आ रहा है आपको। आदेश देने का काम यहाँ पर परा, परमादेश में होता है। इसमें क्या होता है, सार्वजनिक निकायों को, सार्वजनिक कर्मचारी को, निगम का या संस्था को यहाँ पर आदेश दे सकते हैं न्यायालय कि वो अपने कर्तव्य का कानून के रूप से पालन करे, कानून रूप से पालन करे, ये आदेश दे सकते हैं। एक होता है प्रतिषेध, जिसमें क्या होता है साथियों, प्रतिषेध में होता है जो उच्च न्यायालय द्वारा छोटी अदालतों को जो है आप देख सकते हैं उसमें बोला जाता है कि वे अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर अगर जा रहे हो तो वो ना जाए, है ना, इस प्रकार की बातें बोली जाती है। यानी कि प्रतिषेध रिट उच्च न्यायालय द्वारा छोटी अदालतों को उस समय जारी किया जाता है जबकि वे अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जा रही हो, ये प्रतिषेध होता है। और उत्प्रेक्षण थोड़ा उससे और आगे, यानी इसमें क्या होता है, अगर कोई अगर आगे बढ़ गया है, कोई अदालत है जो उस फैसले पर आगे बढ़ गई है और वो उसके क्षेत्र का नहीं है तो उसको अपने पास बुलाने का अधिकार भी रखती है ना, बड़े बड़े जो कोर्ट है। तो उत्प्रेक्षण रीट द्वारा बड़ा न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट छोटे न्यायालय से सभी प्रकार के रिकॉर्ड इस बात की जाँच पड़ताल के लिए अपने पास मंगवा सकता है, अधीन न्यायालय अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर तो नहीं गया है इस बात की जाँच के लिए, ठीक है साथियों। तो इस प्रकार की चीज़ें भी होती है। और एक और तो होता है अधिकार पृच्छा, यानी कि इस रीट द्वारा कोई व्यक्ति यदि गैर कानूनी रूप से किसी पद या अधिकार का प्रयोग करता है तो न्यायालय उसे ऐसा करने से रोक सकते हैं, यानी कि अधिकार पूछ सकते हैं आपका अधिकार है या नहीं है ये करने का। यानी कि साथियों पांच प्रकार की रीट है, बंदी प्रत्यक्षीकरण, अगला है परमादेश, फिर है प्रतिषेध, फिर है उत्प्रेक्षण और एक है अधिकार पृच्छा, ठीक है साथियों। बहुत ही महत्वपूर्ण साथियों, वेरी इंपॉर्टेंट साथियों। बंदी प्रत्यक्षीकरण में गैर कानूनी रूप से बंदी बनाए गए व्यक्ति को स्वतंत्र कराना होता है। परमादेश में यहाँ पर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट आदेश देता है, ठीक है, आदेश देते हैं कि अपने कर्तव्य का पालन करें। प्रतिषेध में अगर कोई न्यायालय, निम्न न्यायालय जो है साथियों, अगर वो अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर अगर कुछ काम करते हैं तो उसको रोकने का काम करते हैं उच्च न्यायालय, है ना। और वहीं बात करें उत्प्रेक्षण में, तो अगर कोई बाहर जाकर काम कर रहा है तो उसको अपने पास बुलाने का काम जो है उत्प्रेक्षण करता है। और अधिकार पृच्छा में अधिकार पूछा जाता है कि अगर आपने ये कार्य किया है तो कि आपका अधिकार क्षेत्र में आता है या नहीं है। तो इस प्रकार से मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है साथियों। कम समय में बहुत ही महत्वपूर्ण बात बता रहा हूँ साथियों। अगर आपको लगता है बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है तो साथियों आप सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस भी करें और एक कमेंट करें और बताएं कैसा लगा आपको वीडियो। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला क्वेश्चन है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे संबंधित है। साथियों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन ध्यान रखना उन्नीस सौ बानवे में आया था और ये आपके किससे संबंधित था साथियों? पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित था। ये ग्यारहवीं अनुसूची भी इसमें जोड़ी गई और भाग नौ से संबंधित, यानी कि उपरोक्त सभी हो जाएंगे साथियों। आप जल्दबाजी में सिर्फ पंचायती राज व्यवस्था लगा के नहीं आ जाए, ध्यान रखना तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन आया था इसके अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था तो आई आई, ग्यारहवीं अनुसूची भी जोड़ी गई और भाग नौ भी जोड़ा गया, इनकी उपरोक्त सभी आपको पता ही होगा साथियों। यहाँ पर जो है ये भाग नौ, ग्यारहवीं अनुसूची और पंचायती राज व्यवस्था, ये सभी तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे से संबंधित हैं। वहीं अगर बात करें चौहत्तरवां संविधान संशोधन साथियों, तो वो ध्यान रखना तिहत्तरवां जिस प्रकार से पंचायत से संबंधित है गाँव में, उसी प्रकार से शहरी स्थानीय निकाय से संबंधित है चौहत्तरवां, और बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई और भाग नौ का जो है जोड़ा गया, उपरोक्त सभी से संबंधित ये भी आ जाएगा, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट। सभी ऑप्शन पढ़ा करिए, कई बार नहीं तो कई बार ऐसा होता है कि हाँ यही हो गया, फिर दिक्कत आ जाती है। अगला है त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था, वेरी इंपॉर्टेंट साथियों। त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का सुझाव किसने दिया था, कौन सी समिति ने दिया था? साथियों आपको पता है बलवंत राय मेहता जो समिति थी इस ये उन्नीस सौ सत्तावन में आई थी, बलवंत राय मेहता समिति जो कि उन्नीस सौ सत्तावन में आई थी साथियों, और इसने ही त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की बात करी थी। इसने कहा था कि गाँव के स्तर पर ग्राम पंचायत हो, ठीक है, उससे बड़े स्तर पर पंचायत समिति हो और जिले के स्तर पर जिला परिषद हो, यानी कि ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद, ये तीन स्तरीय, ये त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की बात बलवंत राय मेहता समिति ने कही थी। ये कब आई थी? उन्नीस सौ सत्तावन में आई थी, याद रखना उन्नीस सौ सत्तावन में आई थी बलवंत राय मेहता समिति, वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना साथियों। और इसी के अंतर्गत दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ को राजस्थान के नागौर जिले में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत करी थी। और ध्यान रखना, तो पहला स्टेट अगर पूछे पंचायती राज व्यवस्था के लिए तो उस समय तो कौन था इसमें, ध्यान रखेंगे राजस्थान, और सेकंड नंबर पर आंध्र प्रदेश था, ठीक है साथियों। लेकिन अगर ये पूछ ले क्वेश्चन साथियों कि तिहत्तर और चौहत्तर संविधान संशोधन के अनुसार किसने पहले स्थापना करी पंचायती राज व्यवस्था की, तो वो मध्य प्रदेश है, ये याद रखना बहुत महत्वपूर्ण है। यानी कि ये जो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां जो संविधान संशोधन आया है, इसके बाद में पहले पहले किस राज्य ने करी है, तो अपने यहाँ पर तो वो मध्य प्रदेश ने करी है। लेकिन जब पहले ही पहले बात करें ओवरऑल तो वहाँ पर आपका राजस्थान आ जाएगा, ये याद रखना, बहुत महत्वपूर्ण बात बता रहा हूँ। और इसी प्रकार से अशोक मेहता समिति थी साथियों, जिसने आप देखेंगे कि द्विस्तरीय द्विस्तरीय इसने क्या कहा था, द्विस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था, इसने बताया था कि मंडल स्तर पर मंडल पंचायत हो और जिला स्तर पर जिला परिषद हो, लेकिन गांव की बात ही नहीं करी तो वो मान्य नहीं हो पाया, क्योंकि गांव का देश है भारत और यहाँ पर गांव की बात नहीं हो, अशोक मेहता ने नहीं करी। ये बीस साल बाद आई, उन्नीस सौ सत्तावन में आई थी, नाइनटीन फिफ्टी सेवन में आई थी बलवंत राय मेहता समिति, और नाइनटीन सेवेंटी सेवन में आई थी अशोक मेहता समिति। और साथियों फिर एक और समिति का नाम सुन ले, पीवी के राय समिति आई थी उन्नीस सौ पिचासी में, नाइनटीन एटी फाइव में, ठीक है। इसने चार स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की बात करी थी, याद रखना। इसने बोला था एक राज्य विकास परिषद हो, एक जिला परिषद हो, और एक मंडल पंचायत और एक ग्राम सभा हो, यानी ग्राम सभा, मंडल पंचायत, जिला परिषद और फिर राज्य के स्तर पर राज्य विकास परिषद। ये पीवी के राय समिति ने बोला था, ये उन्नीस सौ पिचासी में आई थी। फिर एक सिंघवी समिति भी आई उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है, संवैधानिक अधिकार देने की बात करी इसमें पंचायतों को। फिर थुंगन समिति उन्नीस सौ अट्ठासी में आई, ठीक है साथियों। ये महत्वपूर्ण बातें मैंने सभी आपको बता दी है। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला क्वेश्चन है आपका, केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना संथानम समिति की सिफारिश पर कब की गई? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी कि सीवीसी है ना, केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी कि जो सीवीसी है, है ना, इसकी स्थापना को बताना है, ये गठन इसका हुआ है ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ को। ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ को इसकी स्थापना हुई, ध्यान रखना। ये गैर संवैधानिक यानी कि गैर सांविधिक आयोग था, याद रखना। ये आयोग था लेकिन संथानम समिति उन्नीस सौ बासठ की सिफारिश पर केंद्र सरकार के प्रस्ताव द्वारा ये स्थापित किया गया था, ये याद रखना। फिर बाद में केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम दो हज़ार तीन के तहत इसको सांविधिक दर्जा दिया गया, लेकिन पहले ये ना तो सांविधिक था ना ही संवैधानिक था, है ना, ये ध्यान रखना। संवैधानिक तो अभी भी नहीं है लेकिन अब सांविधिक हो गया है, है ना, विधि द्वारा गठित तो हो गया है, याद रखना साथियों, बहुत महत्वपूर्ण है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है, ठीक है। इसमें एक मुख्य सतर्कता आयुक्त और दो अन्य सतर्कता आयुक्त होते हैं और दो दो से अधिक नहीं होते हैं। और ये इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होती है, जो कि तीन सदस्यीय समिति की सिफारिश पर होती है, जिसमें अध्यक्ष पीएम होते हैं, गृहमंत्री भी होते हैं एक सदस्य, और लोकसभा में विपक्ष का नेता भी इसमें सदस्य होते हैं। और ध्यान रखना साथियों, इनका कार्यकाल जो होता है ना, केंद्रीय जो सतर्कता आयोग का, सतर्कता आयुक्त का जो कार्यकाल, वो चार वर्ष या पैंसठ वर्ष होता है। ध्यान रखना, चार वर्ष ऐसा जनरली मिलता नहीं, लेकिन यहाँ चार वर्ष और पैंसठ वर्ष है। और त्यागपत्र या पद से हटाने का अधिकार राष्ट्रपति को ही है, जो कि कदाचार और असमर्थता के आधार पर हटा सकते हैं। तो वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ें जितनी भी थी मैंने आपको बता दी है। वर्तमान केंद्रीय सतर्कता आयुक्त या सीवीसी जो है साथियों, वो है सुरेश एन पटेल। कौन है? सुरेश एन पटेल। ठीक है साथियों, वेरी इंपॉर्टेंट साथियों, ये क्वेश्चन थे मैं आपको बता दिए हैं। आगे बढ़ते हैं साथियों, आपसे निवेदन है कि अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कर लें। साथियों, आप इस क्वेश्चन को लेने से पहले आपको मैं बता दूं कि साथियों मेरे यहाँ पर आप shyamlal choudhary यूट्यूब पर जाएंगे तो ये प्लेलिस्ट बनी हुई है और इस प्लेलिस्ट में नौ दस वीडियो मिल जाएंगे जो कि mppsc assistant Registrar 2022 से संबंधित है। ठीक है, मैं यहाँ पर लिंक भी दे दूंगा और आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लें जितने भी सभी महत्वपूर्ण वीडियो। और आप देखेंगे साथियों सभी इन महत्वपूर्ण वीडियो में मैंने सार भी, जिस प्रकार से आपने अगर ये वीडियो देखा तो आपने देखा पूरा सार तो प्रस्तुत किया ही किया और महत्वपूर्ण mcq भी करवा दिए। इसी प्रकार से बाकी वीडियो में भी मैंने करवाया है, ठीक है, इसलिए आप देख लें। और लास्ट क्वेश्चन है साथियों कि जन सहभागिता के मुख्य रूप से प्रकार होते हैं। तो जन सहभागिता जो होती है ना साथियों, जन सहभागिता क्या होती है, यानी कि लोगों की सहभागिता से कोई भी कार्य करना। तो साथियों आपको पता है जन सहभागिता की अगर बात करें अपन साथियों, तो यहाँ पर कितने प्रकार के नीति निर्माण में, यानी कि जब नीति का निर्माण किया जाता है उस समय भी जन सहभागिता होना आवश्यक है। यानी कि साथियों अभी आपने देखा हो कि अभी मोदी सरकार ने क्या किया था कि अभी जो नीतियाँ बनाई थी, नीति कौन सी, विशेष करके आप देखेंगे कि जो आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस जो बनाई थी उसमें लोगों की राय ली थी। तो लोगों की राय यानी कि नीति बनाने में ही अगर लोगों की राय लें तो उसे बोलते हैं नीति निर्माण में जन सहभागिता। इसका उदाहरण मैंने आपको बता दिया है कैसे, यानी कि अभी क्या करा था गवर्नमेंट ने, मतलब अपने बात करें केंद्र सरकार ने कि दो हज़ार बीस की जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनाई थी उसमें सभी लोगों से भी राय ली थी, जो शिक्षाविद है उनसे भी राय ली थी कि क्या करा जाए, किस प्रकार की शिक्षा नीति लाई जाए। तो यह होता है नीति के निर्माण में जनों की सहभागिता। फिर होती है नीति के क्रियान्वयन में, यानी कि जब नीति का क्रियान्वयन करते हैं, जैसे आपने देखा होगा अपने यहाँ पर जो स्वच्छ भारत मिशन चला था, शौचालय बनाने की बात हुई थी, उसमें लोगों की सहभागिता भी, यानी गाँव गाँव के लोगों का सहयोग लिया गया था, तो वो क्या है नीति के क्रियान्वयन में सहभागिता। और साथ साथ साथियों नीति के मूल्यांकन में, यानी कि जब नीतियाँ हो जाती है तो बाद में फीडबैक के रूप में भी जब ये किया जाता है, जन सहभागिता का काम किया जाता है, तो होता है नीतियों के मूल्यांकन में सहभागिता, यानी कि जो बाद में अपन ऑडिट करते हैं, ऑडिट में भी लोगों का जो है यह लिया जाता है। इस प्रकार साथियों नीतियों के निर्माण में, नीति के क्रियान्वयन में और नीति के मूल्यांकन में सभी की सहभागिता होती है। तो यही होती है मुख्य रूप से जनसहभागिता के तीन प्रकार हैं, नीति के निर्माण, नीति के क्रियान्वयन और नीति के मूल्यांकन। और साथियों आपसे पुनः निवेदन है, अगर आपको लगता है कि निश्चित रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो बनाया है तो एक अच्छी सी कमेंट करिए साथियों, आपको वीडियो कैसा लगा है जरूर बताएं। और अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर दें। और मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में। ठीक है साथियों, जय हिंद, जय भारत।